नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका medicine reviews and tips YouTube channel पर। आज हम पेडिक्लोरिल ओरल सिरप के बारे में पूरी जानकारी लेने वाले हैं। पेडिक्लोरिल ओरल सिरप का मुख्यतः उपयोग बच्चों में Insomnia यानी कि अनिद्रा की समस्या दूर करने के लिए किया जाता है। आइए इस सिरप के बारे में अधिक विस्तार से जानते हैं। यह सिरप कैसे काम करता है, कहाँ इस्तेमाल होता है, इस सिरप के क्या बेनिफिट्स है, क्या साइड इफेक्ट्स है, इस सिरप से जुड़े सभी सवालों के जवाब आपको इस video में मिल जाएंगे, तो video को आखिर तक ज़रूर देखें। डॉक्टर रेड्डीज लैबोरेटरीज कंपनी का तीस एम एल का यह सिरप आपको सौ रुपये में किसी भी मेडिकल स्टोर्स पे आसानी से मिल जाएगा। बात करते हैं इस सिरप में मौजूद कंटेंट के बारे में। पेडिक्लोरिल ओरल सिरप में triclofos sodium I P five hundred M G यह कंटेंट समाविष्ट है। इसमें मौजूद triclofos यह एक हिप्नोटिक और सेडेटिव ड्रग है। यह शरीर में एक एक्टिव कंपाउंड में परिवर्तित हो जाता है जो ब्रेन में नींद लाने के लिए काम करता है और नींद की अवधि को बढ़ाता है। बात करते हैं इस सिरप के यूजेस की। यह एक डॉक्टर के पर्चे की दवा है जिसे अनिद्रा के इलाज के लिए इस्तेमाल किया जाता है। यह किसी भी मेडिकल प्रोसीजर से पहले विशेष रूप से बच्चों में केवल अस्पताल में बेहोशी लाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है या फिर किसी बच्चे में सोने की अक्षमता को दूर करने के लिए भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। बात करते हैं इस सिरप से होने वाले साइड इफेक्ट की। यदि आपके बच्चे को इस सिरप में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है तो उसे साइड इफेक्ट हो सकते हैं। यदि बताए गए साइड इफेक्ट महसूस हो तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करें। इस सिरप से आपके बच्चे को पेट दर्द, उलझन, कब्ज, चक्कर आना, पेट में गैस होना, सिर दर्द, लाल चकत्ते, मतली, उल्टी, दस्त और वर्टिगो यह साइड इफेक्ट हो सकते हैं। बात करते हैं यह सिरप इस्तेमाल करने से पहले क्या-क्या सावधानियां लेनी चाहिए। यदि आपके बच्चे को इस सिरप में मौजूद कंटेंट से एलर्जी है या फिर कोई साइड इफेक्ट्स महसूस होते हैं तो इस सिरप का इस्तेमाल ना करें। यदि आप आपके बच्चे को कोई और मेडिसिन दे रहे हो तो उसके बारे में डॉक्टर को ज़रूर इन्फॉर्म करें ताकि आपके बच्चों को ओवरडोज या फिर ड्रग इंटरेक्शन ना हो। यदि आपके बच्चों को हार्ट, लीवर या फिर किडनी से जुड़ी कोई भी समस्या हो तो इस सिरप का इस्तेमाल डॉक्टर के सलाह के अनुसार करें। यह सिरप इस्तेमाल करने से पहले इसे अच्छे से हिलाएं, उसके बाद ही इस सिरप का इस्तेमाल करें। और याद रखें दोस्तों, इसे डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही इस्तेमाल करें, अपने मन से इसका इस्तेमाल ना करें। बात करते हैं इस सिरप के dose के बारे में। आप अपनी समस्या और एज बताकर इस सिरप का dose आप अपने डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट से पूछ ले। याद रखें दोस्तों, हर रोगी और उनका मामला अलग हो सकता है, इसलिए रोगी की स्थिति, रोगी की आयु और अन्य कारणों के आधार पर इस सिरप का dose अलग हो सकता है, इसलिए इस सिरप का इस्तेमाल डॉक्टर के सलाह के अनुसार करें। दोस्तों, अगर आप इस सिरप से जुड़े और भी कोई जानकारी चाहते हो तो हमें कमेंट करें और अगला video किस दवा पे होना चाहिए ये भी हमें कमेंट में बताएं। यदि आपको इस video से हेल्पफुल इन्फॉर्मेशन मिली हो तो video को लाइक करें और medicine reviews and tips YouTube channel को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन दबाएं ताकि आपको आगे आने वाली video की नोटिफिकेशन मिलती रहे। यह video देखने के लिए धन्यवाद।